Yami Gautam और Priya Mani की अभिनीत फिल्म Article 370 को गल्फ देशों ने Bollywood फिल्मों पर लगाए गए बैन के तहत शामिल कर दिया है। यह फिल्म जम्मू कश्मीर के विशेष दर्जे को खत्म करने पर आधारित है। Article 370 एक एक्शन पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें Yami Gautam का अभिनय धमाकेदार है। पहले ही ऋतिक रोशन की फिल्म फाइटर की रिलीज पर भी यूएई को छोड़कर बाकी खाड़ी देशों ने बैन लगा दिया था। अनुसार यामी की फिल्म को गल्फ देशों में दिखाई जाने से रोक दिया गया है। फिल्म को गल्फ देशों में Iraq, Kuwait, Bahrain, Oman, Qatar, Doha, संयुक्त अरब और संयुक्त अरब अमीरात में प्रतिबंधित किया गया है। यह फिल्म घरेलू और विदेशी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा काम कर रही है और दर्शकों और क्रिटिक्स से अच्छी रिस्पांस मिल रहा है। यह निर्णय हमें हैरान कर रहा है क्योंकि गल्फ देशों में हिंदी फिल्मों का बहुत प्रचार प्रसार होता है और वहां की लोकेशंस पर भी इन फिल्मों की शूटिंग होती रहती है। हालांकि इन देशों का पर्यटन उद्योग भी काफी उत्साहित है, जिसे ये फिल्में बढ़ावा देती हैं। लेकिन फिल्म को बैन करने का निर्णय देने से यह स्पष्ट है कि गल्फ देशों में भारतीय फिल्मों की प्रतिस्पर्धा को कम किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी हाल ही में इस फिल्म के बारे में अपनी राय दी थी। उन्होंने यह बताया कि उन्हें पता है कि फिल्म का विषय क्या है और यह अच्छा है कि लोगों को इसके बारे में जानकारी मिल रही है। Article 370 की कमाई की बात करें तो तीन दिनों में यह फिल्म चौंतीस दशमलव सात एक करोड़ रुपए कमा चुकी है।